नमस्कार दोस्तों, Rajasthan GK by Harry YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है, जहां पर मैं कराता हूं आपको राजस्थान में होने वाले विभिन्न प्रकार के एग्जाम्स की Rajasthan GK की तैयारी। तो दोस्तों, मेरा दो यूट्यूब चैनल है, एक IT exam गुरुजी है जहां पर मैं BCA, BTech, MCA, MTech और IT से रिलेटेड जितने भी एग्जाम्स हैं, जैसे IBPS, PO, IT officer हुआ, इंफॉर्मेशन असिस्टेंट हुआ, कंप्यूटर टीचर, कंप्यूटर साइंस हुआ, KVS, PGT computer science हुआ, ठीक है। तो IT से रिलेटेड एग्जाम्स की प्रिपरेशन मैं IT exam Guruji YouTube channel पर कराता हूं और Rajasthan GK की तैयारी मैं Rajasthan GK by Harry YouTube channel पर कराता हूं इस वाले पर। तो जो लोग नए हैं वो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके बाद जब मैंने कल आपको संत और संप्रदाय का टॉपिक पढ़ाया था, राजस्थान के संत और संप्रदाय, जिसमें मैंने जाम्भोजी वाला सबसे पहला लेक्चर पढ़ाया था मैंने आपको, उसके बाद मैंने आज जाम्भोजी से रिलेटेड 35-40 इंपोर्टेंट क्वेश्चंस भी वीडियो में डाले हैं, ठीक है। तो वो कल वीडियो देखिए, वो एमसीक्यू वाली वीडियो जरूर देख लेना, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं, सारे क्वेश्चन उसी में से आएंगे, एग्जाम में आएंगे तो, ठीक है। अगर उस पार्ट से आते हैं तो उन्हीं में से आएंगे जो मैंने कराए। तो दोस्तों आज अपने दूसरे संत हैं, वो है संत जसनाथ जी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। संत जसनाथ जी, देखिए कल अपन ने जाम्भोजी पढ़े थे, आज जसनाथ जी पढ़ रहे हैं। ये सब वैष्णव धर्म या वैष्णव संप्रदाय के संत हैं, याद रखना। वैष्णव के, वैष्णव में क्या था कि ये, ये क्या करते हैं, निर्गुण है ये, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। संत जसनाथ जी, देखा, देखो इनके नाम से पता चल रहा है इन्होंने कौन से धर्म की स्थापना की थी, जसनाथी की, ठीक है। तो जसनाथ से याद आ जाएगा, जसनाथी धर्म की इन्होंने स्थापना की थी और ये जाट थे जाति से, ठीक है। तो इनका जन्म कहां पे हुआ था, कतरियासर बीकानेर में इनका जन्म हुआ था। और जाम्भोजी का कहां पे हुआ था, पीपासर नागौर में। इनका कहां पे हुआ है, कतरियासर बीकानेर में, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहीं से बनता है कि कतरियासर बीकानेर किस संत की जन्मस्थली है, ठीक है। तो ऑप्शन में आपसे ऐसे नहीं पूछेगा जसनाथ जी का जन्म कहां पे हुआ, आपसे ऐसे पूछेगा कतरियासर बीकानेर किस संत की जन्मस्थली है, तो आपको बताना है संत जसनाथ जी की जन्मस्थली है, ठीक है। दूसरा, इनके बचपन का नाम जसवंत था, ठीक है। तो फिर जसनाथ कैसे पड़ा इनका नाम, इनके गुरु थे गोरखनाथ। कौन थे इनके गुरु, गोरखनाथ, ठीक है। गोरखमलिया नामक जगह पर इन्होंने 12 वर्ष तक तपस्या की थी, ठीक है। और वहां पे इनके गुरु गोरखनाथ ने इनका नाम क्या रख दिया, जसवंत से जसनाथ, ठीक है। यहां तक क्लियर है आपको। इन्होंने जीवित समाधि ले ली थी शायद 24 वर्ष की उम्र में ही कतरियासर में, अव्यवाहिती इन्होंने समाधि ले ली थी कतरियासर में। कहां पे, जहां पे जन्म हुआ था वहीं इन्होंने समाधि ले ली थी। और कैसी समाधि थी वो, जीवित समाधि थी। इनके उपदेशों के जो संग्रह हैं दो हैं, ग्रंथ कह सकते हो। पहले को बोलते हैं सिंबुधाड़ा, दूसरे को बोलते हैं कोडो, ठीक है। तो ये इसमें से क्वेश्चन बनता है, एक क्वेश्चन तो इसमें से बनता है एक इसमें से बनता है, ठीक है। दूसरा है JASNATHI SAMPRADAY. इन्होंने कौन से संप्रदाय की स्थापना की थी? JASNATHI SAMPRADAY. जांभोजी ने कल वाली वीडियो में अपन ने बताया था, जांभोजी ने कौन से संप्रदाय की स्थापना की थी? उन्होंने बिश्नोई संप्रदाय की, ठीक है। इनके 36 नियम हैं, कितने हैं? 36 नियम। इन्होंने कितने नियम दिए थे? 36 नियम। और उन्होंने कितने दिए थे? बीस प्लस नौ, यानी बिश्नोई यानी 29 नियम दिए थे उन्होंने। और पर्यावरण के कितने नियम थे उसमें? 8 नियम थे, ठीक है। इसमें कुल इनके कितने नियम हैं? 36। तो कंफ्यूज नहीं होना है, कहीं उसमें 36 करे आओ और इसमें पूछा हो तो इसमें 29 करे आओ, इस चीज का ध्यान रखना है आपको। देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है, मैं वही पढ़ाऊंगा जो आपको आरएएस से लेके किसी भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, इससे बाहर नहीं पूछा जाता। अगला है अग्नि नृत्य। देखिए इस समाज में अग्नि नृत्य किया जाता है, जलते हुए कोयले होते हैं, उनको जला लेते हैं ये, और जब वो बहुत अच्छी आग पकड़ लेते हैं कोयले, फिर ये उसमें अग्नि नृत्य करते हैं। अग्नि नृत्य मीन्स उसमें 2-3 सेकंड खड़े रहते हैं, फिर निकल जाते हैं, फिर नेक्स्ट आता है वो खड़ा रहता है, फिर वो निकल जाता है, गोल गोल चक्कर काटते हैं, ठीक है। कभी ये सामूहिक होता है, 10-20 लोग मिलकर करते हैं, कभी ये सिंगल भी होता है पूजा के टाइम पे, ठीक है। तो अग्नि नृत्य होता है, और अग्नि नृत्य करते वक्त ये फतेह फतेह चिल्लाते हैं। क्या क्या बोलते हैं? फतेह फतेह, ठीक है। तो ये भी यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अग्नि नृत्य का और फतेह का भी, ठीक है। अगला है, इसमें एक और क्वेश्चन बनता है, सिरफोड़ मतीरा। सिरफोड़ मतीरा का क्या है? ये भी इस नृत्य को करने के दौरान सर पर मतीरा फोड़ फोड़ कर भी नृत्य करते हैं, उसको क्या बोलते हैं? सिरफोड़ मतीरा। याद रखना, सिरफोड़ मत-, सिरफोड़ मतीरा किस संप्रदाय में नृत्य किया जाता है? नृत्य के दौरान सिरफोड़ मतीरा कला किस संप्रदाय में की जाती है? तो आपको बताना है कि वो अग्नि नृत्य में की जाती है, ठीक है। और इस नृत्य में सिर्फ पुरुष भाग लेते हैं, स्त्रियां भाग नहीं लेती हैं, इस चीज का भी याद रखना। अगला देखिए, इसमें जो विरक्त संत होते हैं वो क्या कहलाते हैं? परमहंस। क्या कहलाते हैं? परमहंस। इससे क्वेश्चन बन जाता है, परमहंस संत किस संप्रदाय से संबंधित हैं? तो आपको बताना है JASNATH JI SAMPRADAY से संबंधित हैं परमहंस। और इसमें दो प्रकार के संत होते हैं बेसिकली। देखिए पहले जो इसमें संत हैं, और संत इसमें दो प्रकार के हैं। पहले संत होते हैं विरक्त, जिनको क्या बोलते हैं? परमहंस। दूसरे होते हैं सिद्ध पुरुष, ठीक है। अगला क्वेश्चन बनता है दोस्तों, काली ऊन का 3 गांठ वाला धागा पहनते हैं। इस धर्म के जो अनुयायी हैं वो क्या करते हैं, एक धागा होता है काला, उसमें 3 गांठ होती हैं, उसको पहनते हैं। देखिए मैं अपना दिखा देता हूं मैं आपको, ठीक है। इस तरीके का धागा पहनते हैं वो, मेरे जैसा ही, ठीक है, तो ये भी पूछ लेते हैं, किस संप्रदाय में काली ऊन का तीन गांठ वाला धागा गले में पहना जाता है? तो आपको बताना है JASNATHI SAMPRADAY में पहना जाता है। ये निर्गुण है, तो ये सगुण तो होते हैं, सगुण होते हैं जो मूर्ति पूजा में विश्वास रखते हैं, और निर्गुण होते हैं जो मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं रखते। ठीक है, तो ये कैसा संप्रदाय है? निर्गुण। ये मूर्ति पूजा नहीं करता, बल्कि क्या करता है फिर ये देखो, अपने, अपने प्रभु जसनाथ जी की एक स्थान बना लेते हैं, उस स्थान को ही पूजा करते हैं। वहां पर एक बांस में ध्वजा लगाकर झंडा गाड़ देते हैं और बिना मूर्ति पूजा के उस जगह को ही ये अपना पूजा स्थल मानकर पूजा करते हैं, मूर्ति पूजा नहीं करते हैं। ठीक है, अगला इंपोर्टेंट क्वेश्चन यहां से बनता है, गोरख छंद क्या है? चार ऑप्शन दे देगा, तो आपको बताना है कि जसनाथ जी का लिखा हुआ एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है जिसको क्या कहते हैं? गोरख छंद। याद रखना, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है, मैं पढ़ाई हुआ आपको रहा हूँ एनसीईआरटी विभिन्न, विभिन्न प्रकार की पुस्तकों से, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें, क्रीम क्रीम चीजें, वही पढ़ा रहा हूं मैं आपको। ठीक है, तो गोरख छंद को याद रखना। अगला है एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इनके एक शिष्य थे रामनाथ। क्या नाम था शिष्य का? रामनाथ। रामनाथ ने यशोनाथ पुराण लिखा था। क्या लिखा था? यशोनाथ पुराण ग्रंथ लिखा था, जो जो जसनाथियों में बाइबल के समान स्थान रखता है। जैसे अपने यहाँ रामायण रखता है बाइबल, और ईसाइयों का बाइबल होता है, ऐसे ही इस संप्रदाय के अनुयायियों के लिए यशोनाथ पुराण किसके समान है? बाइबल के समान। ठीक है, अगला है मित्रों, जाल वृक्ष और मोर को पवित्र माना जाता है। इसमें क्या पवित्र माना जाता है इस संप्रदाय में? जाल वृक्ष व मोर को। ठीक है, इस संप्रदाय की स्थापना कब हुई थी? 1504 में हुई थी इस संप्रदाय की स्थापना। और उन्होंने जो जसनाथी जी थे वो उन्होंने समाधि कहाँ पे ली थी? कतरियासर में ही उन्होंने समाधि ली थी। ठीक है, तो इस वीडियो को आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर आप नोट डाउन भी कर सकते हो वीडियो को पॉज करके। और जैसे कि मैंने कल जाम्भोजी, संत जाम्भोजी वाली वीडियो कराई थी, उसके बाद मैंने उसके 30-40 क्वेश्चन इंपोर्टेंट की वीडियो डाली है, ऐसे ही ये मैंने करा दिया। अब इसमें से घुमा फिरा के क्वेश्चन कैसे पूछेंगे उसकी वीडियो भी मैं डालने वाला हूं। तो इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को देख लें, और जिन्होंने जाम्भोजी वाली वीडियो नहीं देखी, संत जाम्भोजी वाली, उसको देख लें, उसके बाद उसकी एमसीक्यू वाली वीडियोस को देख लें। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। इसी के साथ मिलता हूं मैं नई वीडियो में एमसीक्यू के साथ। तब तक के लिए best of luck, study hard.